हाय गाइस, स्वागत है आपका अपने daily current affair की क्लास में। आज हम इस वीडियो में 22 दिसंबर 2023 के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन देखने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, Who has been award Leif Erikson Lunar Award? Leif Erikson Lunar पुरस्कार किसे प्रदान किया है? इसका आंसर ऑप्शन है, हाल ही में इसरो को लीफ एरिक्सन लूनर अवार्ड मिला है। इसरो को हुसाविक संग्रहालय आइसलैंड द्वारा प्रतिष्ठित एरिक्सन लूनर पुरस्कार से सम्मानित किया है। ये अवार्ड चंद्रयान थ्री की उपलब्धियों के लिए इसरो को यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार 2015 से हुसाविक संग्रहालय द्वारा दिए जाने वाला एक वार्षिक पुरस्कार है। यह पुरस्कार अन्वेषण के क्षेत्र में काम करने के लिए दिया जाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Who has been selected as the FIH best player of the year? FIH best player of the year किसे चुना है? इसका आंसर है ऑप्शन है हार्दिक सिंह को FIH best player of the year चुना है। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने भारतीय पुरुष hockey team midfielder Hardik Singh को इस साल का best player of the year award देने की घोषणा की है। दोस्तों, आपको हमारे वीडियो का content अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ये रहा अगला क्वेश्चन आपके सामने। Who has taken charge Director General of Jail? Jail महानिदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला है? इसका आंसर है ऑप्शन सी महेश्वर दयाल ने पदभार संभाला है। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी महेश्वर दयाल ने जेल और सुधारक सेवाओं की महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला है। वह तमिलनाडु में नक्सल विरोधी अभियान और आर्थिक अपराधों के लिए पुलिस महानिरीक्षक जैसे पदों पर रहे हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। How much has the market capitalisation of SBI increase? SBI का बाजार पूंजीकरण बढ़कर कितना हो गया है? इसका आंसर है ऑप्शन है छः ट्रिलियन रुपए एसबीआई का पूंजीकरण हो गया है। भारतीय स्टेट बैंक के शेयर 659.50 रुपये तक पहुंच गया है, जिसके कारण बैंकों के बाजार पूंजीकरण में वृद्धि हुई है, जो अब सिक्स ट्रिलियन रुपए के करीब हो गया है। एसबीआई की स्थापना 1 जुलाई 1955 में हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। Next question, where has the eight edition of Jal Mahotsav 2023 started? जल महोत्सव 2023 का आठवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? इसका आंसर है ऑप्शन सी, हाल ही में खंडवा में जल महोत्सव 2023 का आठवां संस्करण शुरू हुआ है।
20 दिसंबर 2023 से मध्य प्रदेश के खंडवा में इंदिरा सागर बैकवाटर में स्थित हनुवंतिया में जल महोत्सव का आठवां संस्करण हाल ही में शुरू हुआ है। 20 फरवरी 2024 तक ये संस्करण चलने वाला है। इसमें पहली बार टेंट सिटी के अंदर मार्केट लगा है। यहाँ लोकगीत पर आधारित संगीत संध्या और लोक नृत्य के हिसाब से रात के समय गणगौर नृत्य की प्रस्तुतियाँ होगी। Next question, by which country has doctor Poonam Khetrapal Singh been honoured with the National Award of Merit Gold Medal? Doctor Poonam Khetrapal Singh को किस देश के द्वारा National Award of Merit Gold Medal से सम्मानित किया है? इसका आंसर है ऑप्शन सी, भूटान ने हाल ही में डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह को National Award of Merit Gold Medal से सम्मानित किया है। Doctor Poonam Khetrapal Singh W H O की क्षेत्रीय निदेशक के रूप में कार्य कर रही है। डॉक्टर पूनम सिंह भारत की रहने वाली है। उनके कार्यकाल के दौरान भूटान ने इन्हें यह सम्मान दिया है। भूटान का कहना है कि उनके कार्यकाल के दौरान समय से पहले खसरा और रूबेला को खत्म करने वाला पहले देशों में से एक बन गया है। अगला question, which has become the first India airline to reach 100 million passenger in a year? एक साल में 100 मिलियन यात्रियों तक पहुंचने वाली पहली भारतीय एयरलाइन कौन बनी है? इसका आंसर है ऑप्शन बी, इंडिगो। इंडिगो एक साल में 100 मिलियन यात्रियों तक पहुंचने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बन गई है। इंडिगो 2023 में एक दिन में 2000 से अधिक उड़ानें संचालित करने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बन गई है। इंडिगो घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन है। इंडिगो ने साल की शुरुआत में 500 एयरबस ए थ्री ट्वेंटी फैमिली विमानों का ऑर्डर दिया है। यह इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा विमान ऑर्डर था। इसकी स्थापना 2006 अगस्त में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर गुड़गांव हरियाणा में है। संस्थापक राहुल भाटिया और राकेश गंगलवाल है। अगला question, who has launch the National Geoscience Data Repository Portal? National Geoscience Data Repository Portal किसने लॉन्च किया है? इसका आंसर है ऑप्शन सी, प्रहलाद जोशी ने हाल ही में National Geoscience Data Repository Portal launch किया है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी द्वारा National Geoscience Data Repository Portal हाल ही में लॉन्च हुआ है। Next question, which state has become the largest economy in India? Bharat में सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य कौन बना है? इसका आंसर है ऑप्शन डी, हाल ही में महाराष्ट्र भारत में सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य बन गया है। S O I C dot in एक साइट है जो अर्थव्यवस्था के बारे में जानकारी देती है। S O I C dot in report के अनुसार महाराष्ट्र भारत में सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य बना है।
देश में कुल जीडीपी में 15.7 परसेंट की जीडीपी हिस्सेदारी के साथ महाराष्ट्र पहले स्थान पर है एंड 9.2 परसेंट जीडीपी की हिस्सेदारी के साथ उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है। और जीडीपी में 9.1 परसेंट की जीडीपी हिस्सेदारी के साथ तमिलनाडु तीसरे स्थान पर है, 8.2 परसेंट जीडीपी के साथ गुजरात चौथे स्थान पर है और पाँचवें स्थान पर 7.2 परसेंट के साथ पश्चिम बंगाल है। अगला question, who has been award Major Dhyanchand Khel Ratna award 2023? Major Dhyanchand Khel Ratna पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? इसका आंसर है option C, A and B दोनों। चिराग शेट्टी एंड सात्विक साईराज रंकी रेड्डी को हाल ही में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार सम्मानित होने वाले हैं। केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की घोषणा की है। यह पुरस्कार 9 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति भवन में प्रदान किए जाएंगे। सर्वोच्च खेल पुरस्कार क्या है समझ लेते हैं। चार वर्षों की अवधि में खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। इससे पहले राजीव गांधी खेल रत्न कहा जाता था और 2021 में इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न रख दिया है। यह पुरस्कार 1991-92 में शुरू हुआ था और सम्मानित होने वाले पहले खिलाड़ी महान शतरंज खिलाड़ी विश्वनाथ आनंद थे। मेजर ध्यानचंद पुरस्कार के रूप में 25 लाख रुपए राशि दी जाती है। 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार स्टार टेबल टेनिस खिलाड़ी अचंत शरद कमल को दिया गया था। दोस्तों, ये थे आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन। आपको हमारे वीडियो का content अच्छा लग रहा है तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, have a nice day.